हाँ दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है Boost Own Knowledge में। आज हम पढ़ेंगे सबसे मेन टॉपिक जो कि थर्ड फोर्थ से लेकर के ये टेंथ इलेवेंथ तक आपके बहुत यूज़ में आता है, जिसका नाम है simplification. तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे simplification. simplification का मतलब होता है सरलीकरण। सरलीकरण, simplification मीन्स सरलीकरण। सरलीकरण से एक और तरीके से मतलब किसी भी चीज़ को सिंपल तरीके में रिप्रेजेंट करना, ठीक है। मतलब कि जटिल गणना जो होती है, कठिन से कठिन गणना को अंतिम उत्तर का पता लगाना, उसे उसका एकदम लास्ट आंसर का पता लगाना, वो कहलाता है simplification. तो जैसे कि एक एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है, कैसे अंतिम तक पता लगा सकते हैं। जैसे हमारे पास मान लीजिए है fourteen divided by two into nine plus three. अब ये आपको देखो, ये ऐसे लग रहा है कि ये पूरा एक लंबी सी इक्वेशन है। इसे हमें क्या करना है, सिंपल तरीके में करना है। तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसके क्या फॉर्मूले होते हैं, इसे हम कैसे करते हैं। लेकिन अभी आप देखिए, पहले हम simplify में करते हैं डिवाइड। तो अगर टू को फोर्टीन से डिवाइड करें तो कितना आ जाता है, सेवन, क्योंकि टू सेवन जा कितना होता है, फोर्टीन, मल्टीप्लाई नाइन प्लस थ्री। उसके बाद क्या होता है कि नाइन इंटू सेवन होता है, क्योंकि डिवाइड के बाद होता है हमारा मल्टीप्लाई। तो नाइन नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री प्लस थ्री, ठीक है। उसके बाद होता है, अब इसमें ऐड है तो ऐड हो जाएगा, तो अब सिक्सटी थ्री और थ्री कितना हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स। ये आपका आंसर है, ये लास्ट आपका वो पहुंच गया। ये क्या कहलाएगा आपका, ये अंतिम आ, अंतिम उत्तर है। इसके बाद इसे आप सॉल्व नहीं कर सकते, तो यही कहलाता है simplification, ठीक है। तो simplification को करते कैसे हैं, सबसे मेन बात ये है। तो ये आप सबके लिए है जो अभी घर पे बैठे हैं, जिन जिनको बहुत दिक्कत हो रही है ये सब पढ़ने में, जैसे थर्ड फोर्थ क्लास के हो गए, फिफ्थ क्लास के बच्चे हो गए, उन्हें बहुत दिक्कतें हो रही हैं। तो अगर ये आपको सीरीज़ अच्छी लगी, समझ में आए, तो इसे अच्छे से देखिए और इससे लाभ लीजिए। तो अब हम पहले पढ़ेंगे, एक होता है bodmas. तो bodmas, अब जैसे जो न्यू हैं, जिन्हें जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा इसे, उसे कैसे याद होगा bodmas? तो उनके इसे याद करने का एक अच्छा सा तरीका है बदमाश, ठीक है। आप बदमाश से याद कर सकते हैं, जिसमें कि बी का मतलब होता है ब्रैकेट। क्या होता है, B R A C K E T, B का मतलब है ब्रैकेट।
ठीक है। तो कभी भी हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो उसमें अगर हमें ब्रैकेट सबसे पहले दिखेगा तो सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप जो होता है हमारा उसमें हम क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट, ठीक है। उसके बाद ओ का मतलब क्या है, अच्छा ओ का मतलब क्या होता है, ऑफ। क्या होता है, ऑफ। तो ऑफ का मतलब होता है कि ऑफ एक सिंबल, पॉइंट सिंबल में होता है, ठीक है। पॉइंट में होगा या ऑफ लिखा होगा, ये दो तरीके से। तो ऑफ का मतलब नॉर्मली मल्टीप्लाई होता है, मतलब कितनी बार वो करना है। फिर डी, डी का मतलब क्या होता है, डिवाइड। डी का मतलब क्या होता है, डिवाइड। तो D I V I division, ठीक है। डिवीज़न मतलब तीसरे स्टेप पे हम क्या करेंगे, डिवीज़न करेंगे। ये स्टेप सेकंड है, सेकंड स्टेप है ये, और स्टेप थर्ड है, ठीक है। अब फोर क्या है, मल्टीप्लाई। फोर्थ क्या है, मल्टीप्लाई। एम का मतलब multiply, M U L T I P L Y. फिर फोर्थ स्टेप क्या होता है, मल्टीप्लाई, ठीक है। फिर आता है ए, ए का मतलब हो गया addition, A double D I T I O N, addition का मतलब प्लस, जो आप नॉर्मली प्लस करते हैं। हाँ, तो ये हो गया आपका फिफ्थ स्टेप, ठीक है। और फिर लास्ट स्टेप होता है subtraction, S U B S T R A C T I O N, subtraction, ठीक है। ये आपका सिक्स स्टेप हो गया, ठीक है। अब मैं आपको ये, आप bodmas तो बिल्कुल समझ ही गए होंगे कि क्या है, कि bracket, of, division, multiply, addition और सब्ट्रैक्शन। अब चलो आप एक को एक छोटा सा एग्जांपल, सबसे इजी एग्जांपल बताता हूँ मैं। Two plus three, two plus three कितना होता है, पर हम इसमें टू प्लस थ्री क्यों करेंगे पता है आपको, क्योंकि पहले हम क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट। हमारा रूल क्या कहता है, पहले क्या सॉल्व करो, ब्रैकेट, इसलिए हम टू प्लस थ्री करेंगे। तो टू प्लस थ्री होता है फाइव, और फाइव इंटू कितना है, थर्टी सिक्स है, ठीक है। तो अब आप इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स फाइव से कितना होता है, थर्टी थ्री आया, फाइव थ्री या फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, इसका आंसर कितना आ गया आपका, वन एट्टी, ठीक है। ये तो ये बहुत इजी है और आप आशा करता हूँ बहुत इंटरेस्ट के साथ सीख रहे होंगे इसे, पर हाँ ध्यान से सीखिएगा तभी बनेगा। अब आते हैं एक और एग्जांपल ले लेते हैं, आपको ऑफ वाला दिखा देते हैं, ठीक है। तो एक ये है सिक्स प्लस थ्री, पर पहले इसमें भी हम क्यों करेंगे, क्योंकि पहले हम क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट, ठीक है, ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। तो सिक्स प्लस थ्री कितना होता है, नाइन, और नाइन ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, नाइन इंटू टेन, तो कितना हो जाता है ये टेन नाइन जा नाइन्टी। बहुत आसान होते हैं, एकदम रूल के हिसाब से चलना है। रूल कैसा, पहले bracket, of, division, multiplication, addition और सब्ट्रैक्शन।
ठीक है। अब देखो, आज मैं तुमको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ जो कि बड़े-बड़े कॉन्सेप्ट नहीं सीख पाते, लेकिन ये स्टार्ट कहाँ से हो जाता है, थर्ड से फोर्थ से, ठीक है। क्या सिंबल रूल, सिंबल रूल क्या होते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस जो होता है वो प्लस होता है। ये सब रूल है, ठीक है, कि अगर कहीं माइनस आए, एक और माइनस आए तो आपको क्या करना है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि प्लस होता है, ठीक है। तो यही आपको आज मैं सिखाने वाला हूँ कि मल्टीप्लिकेशन में सिंबल रूल क्या है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसी तरीके से बताऊँगा, याद रखिएगा, प्लस अगर कि कहीं प्लस है, ठीक है, और उसका मल्टीप्लाई प्लस से हो रहा है, ठीक है, तो हमेशा क्या आएगा, प्लस आएगा, ठीक है। बहुत इजी है ये, इसमें वो नहीं करना, माइनस मल्टीप्लाई माइनस तो क्या आएगा, तो भी प्लस आएगा। मतलब क्या समझे हम ये, जब सेम का सेम से इंटू होगा तो हमेशा क्या आएगा, प्लस आएगा, ठीक है। अब अपोजिट ले लेते हैं, माइनस इंटू प्लस, ठीक है, ये अपोजिट हो गए तो हमेशा माइनस आएगा, ठीक है। और ऐसे ही क्या है, प्लस इंटू माइनस, तो ये हमेशा क्या आएगा, माइनस आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि देखो आप या तो टू इंटू टू करते हो, सॉरी टू इन, चलो ये देख लो, टू इंटू फोर करते हो तो भी कितना आता है, एट आता है, लेकिन फोर इंटू टू भी करते हो तो कितना आता है, एट आता है, ठीक है। तो यही आता है, दोनों तरीके से सेम है। ऐसी चाहे माइनस को इंटू करो प्लस से, चाहे प्लस को इंटू करो माइनस से, आएगा वही, ठीक है। अब, अब डिवीज़न का देख लेते हैं हम कि डिवीज़न में क्या रूल चलता है, ठीक है। तो डिवीज़न के रूल के लिए आप जैसे कि प्लस को डिवाइड अगर आप करते हैं प्लस से, ठीक है, तो वो हमेशा क्या रहेगा, प्लस रहेगा, ठीक है। और अगर आप माइनस को डिवाइड करते हैं माइनस से तो भी वो प्लस रहेगा, सेम है इसका ये, ये और इसका ये और ये, ये दोनों सेम होते हैं, ठीक है। अब चेंज भी कहीं भी नहीं होता, सब वही है। माइनस डिवाइडेड बाई प्लस तो क्या आएगा, माइनस, सेम वही सब है, ठीक है। और यहाँ पे आप प्लस डिवाइडेड बाई माइनस करेंगे तो भी क्या आएगा, माइनस ही आएगा, ठीक है। तो आपको इस, ये बहुत इजी तरीका है याद करने। तो फिर यहाँ पे हम twenty five into ten divided by two plus twelve minus three, एक ये क्वेश्चन करते हैं जिसे हम अच्छे से समझेंगे। आप इसे अच्छे से समझिए, फिर आगे हम आपको खुद करने के लिए देंगे घर के लिए, ठीक है। तो अभी क्या है कि यहाँ पे सबसे पहले ये क्या है, तो हमारा रूल क्या कहता है, सबसे पहले हमें करना है डिवाइड। तो यहाँ पे डिवाइड कहाँ पे है, इन दोनों के बीच में है, ठीक है। तो अगर डिवाइड इनके बीच में है तो सबसे पहले हम कौन सा मेथड लगाएंगे, डिवाइजिंग, ठीक है। तो twenty five इंटू कितना आ गया ये, अगर डिवाइड कर दिया हमने तो क्या आया यहाँ पे, टू फाइव जा टेन होता है, ठीक है, प्लस ट्वेल्व माइनस थ्री, ये कौन सा यहाँ पे लगा, डिवीज़न, ठीक है, ये डिवीज़न लगा। अब डिवीज़न के बाद क्या आता है, मल्टीप्लिकेशन। तो फाइव फाइव जा कितना होता है, twenty five, one twenty five plus twelve minus three, ये कौन सा यहाँ पे लगा, मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, एडिशन, ठीक है, तो one twenty five one thirty seven minus three, ये कौन सा लगा, एडिशन, ठीक है। अब लास्ट में कौन सा लगेगा, इसमें अगर थ्री माइनस किए तो कितना आया, वन थर्टी फोर, ये आपका आ गया आंसर, ठीक है। ये कौन सा मेथड यहाँ पे लगा, सब ट्रैक्शन, ठीक है। तो इस तरह से हम करते हैं, एक तरफ से लाइन से फॉर्मूला लगाते जाते हैं bodmas का और इसे सॉल्व करते जाते हैं। अब मैं आपको थोड़ा जल्दी जल्दी छोटे दो चार और एग्जांपल बताऊंगा, उसके बाद आप खुद करेंगे, ठीक है। तो अभी एक ये है, बहुत छोटा सा है, बहुत इजी, आप लोग समझ ही गए होंगे कि पहले इसे डिवाइड करना है क्योंकि हमारा रूल कहता है डिवाइड करना है, ठीक है। तो थ्री में थ्री गया वन, ये टेन है, टेन प्लस वन कितना होता है, इलेवन। अब एक ये है, ठीक है, इसमें भी डिवाइड पहले करेंगे तो सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री करेंगे तो कितना आएगा, थ्री, ठीक है। बाकी सब हम ऐसे ही उतार लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, थ्री टू जा six plus one minus nine. हाँ, आपको ये लाइन नहीं खींचनी है, आप इजी तरीके से, ये मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, एडिशन, तो नाइन माइनस सेवन, तो कितना आ गया आपका यहाँ पे आंसर टू, ठीक है। तो ये आप ऐसे करेंगे, ठीक है। अब एक ये लेंथ ही बता देता हूँ आपको, ये देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत इजी है। जैसे कि आप पहले ये दो जितने डिवाइड हैं उनमें आप देख लीजिए कौन कौन से डिवाइड हैं, इन्हें टू करिए, ये टू और इसका भी कितना आ गया, टू टू जा फोर, बाकी सब आप ऐसे उतार सकते हैं, ठीक है। अभी आप उतार के करिए, फिर आप जब सीख जाएंगे तो और जल्दी होगा आपको, ठीक है। तो टेन प्लस टू माइनस, अब क्या है, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये कितना आ गया, थ्री टू जा सिक्स, और आ, ये कितना हो, ये सॉरी ये वाला टू मैंने गलती से उतार दिया क्योंकि आ, इसका, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, six plus four minus four, ठीक है। तो ये अब क्या हो गया, प्लस प्लस इकट्ठा कर लेंगे, तो ten plus two plus four, तो ten four fourteen fifteen sixteen minus कितना हो गया, टेन हो गया। सिक्सटीन माइनस टेन कितना होता है, सिक्स। ये आपका आंसर हो गया। देखिए क्या करते हैं, हमने पहले ये प्लस ये प्लस और ये प्लस तीनों को इकट्ठा कर लिया, ठीक है। तो ten plus two plus four sixteen, और ये माइनस ये माइनस, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो सिक्स और फोर टेन। लेकिन साइन हमेशा किसका आएगा, माइनस का आएगा, क्योंकि जो डिजिट बड़ी होती है, लार्ज होती है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा, वो उसका साइन आता है, लेकिन हम करते रूल के हिसाब से, जैसे माइनस इंटू माइनस कितना होता है, प्लस होता है, ठीक है। तो वो चीज़ करते हैं, ठीक है। तो ये आपका है, और ये आपके लिए क्वेश्चन है, आप ये नोट डाउन भी कर सकते हैं, और ये कमेंट पे आप अगर आपसे नहीं बनता तो पूछ सकते हैं, नहीं मैं अगली वीडियो आते ही आपको इन सब का आंसर दूंगा, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो thank you guys, अगर आपको अच्छा लगा हो तो ये सीरीज़ को अपने फ्रेंडों को शेयर करें, ताकि घर में बैठ के सब अपना पढ़ाई सुचारू रूप से चला सकें, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। bell icon ज़रूर दबाएं। Thank you.